हाँ नमस्कार साथियों। आज हम बीए प्रथम वर्ष के लिए टॉपिक लेकर आए हैं स्वामी दयानंद सरस्वती। ये हमारे सिलेबस का हिस्सा है। इससे पहले के वीडियो में हमने स्वामी विवेकानंद के बारे में बात की थी। तो भारत में एक संत परंपरा रही है और उस संत परंपरा ने समाज के सुधार में, यहाँ की व्यवस्था के उन्नयन में अपना योगदान दिया है। तो उसी क्रम में स्वामी दयानंद सरस्वती की आज हम बात कर रहे हैं। स्वामी दयानंद सरस्वती के विचारों से लेकर परीक्षा में जो छोटे सवाल पूछे जाते हैं, वो एक तो इनकी बहुचर्चित पुस्तक है, जिसे वो सत्यार्थ प्रकाश नाम देते हैं। दूसरा, इनका एक बहुत ही प्रसिद्ध स्लोगन है, वाक्य है कि वेदों की ओर लौट चलो। तीसरा, इनके बचपन का नाम मूल शंकर था और इन्होंने अठारह में आर्य समाज नामक एक संस्था की स्थापना की थी और मुंबई में की थी। इस संस्था का उद्देश्य समाज में जो वैदिक संस्कृति के मूल्य हैं उनको व्याप्त करना, प्राचीन गौरवशाली इतिहास को पुनर्स्थापित करना और लोगों का नैतिक विकास करना रहा है। तो ये कुछ दयानंद सरस्वती के चिंतन से जुड़ी कुछ ऐसी बातें हैं जो परीक्षा में छोटे प्रश्नों में पूछे जाते हैं। एक इन, इनके गुरु का नाम था ब्रजानंद, उनको लेके भी छोटे मोटे सवाल आते रहते हैं परीक्षा में। अब हम बात कर रहे हैं उनके विचारों पर। तो हमने पहले भी बताया था और अब भी बता रहे हैं कि भारतीय चिंतन परंपरा में जिन्हें हम राजनीतिक विचारक कहते हैं, वो कोई प्रोफेशनल राजनीतिक चिंतक ही नहीं थे। वो एक बहुआयामी व्यक्तित्व के धनी थे। वो कभी आपको एक संत के रूप में मिलेंगे, कभी आपको समाज सुधारक के रूप में दिखेंगे और कभी आपको आर्थिक मामलों पर, राजनीतिक मामलों पर, सामाजिक मामलों पर अपनी राय देते दिखेंगे। तो इसी क्रम में उन्होंने जो बातें कही हैं और अपने विषय से संबंधित हैं, तो हम उन्हीं पर बात कर रहे हैं।
सबसे पहले तो दयानंद सरस्वती ने एक राजतंत्रात्मक व्यवस्था में अपना विश्वास जताया है और वो मानते हैं कि जो राज, राजा है वो ईश्वर की देन है और राजा का काम प्रजा कल्याण है और राजा धर्म के अधीन है और धर्म से इनका मत, मतलब है जो वैदिक धर्म है उसके अधीन है। राजा को ये शोभा नहीं देता कि वो निरंकुश व्यवहार करे, प्रजा कल्याण से विमुख हो जाए। तो इस तरह से वो एक तरह से सीमित राजतंत्र की बात करते हैं या उत्तरदायी राजतंत्र की बात करते हैं। दूसरा, ये लोक कल्याणकारी राज्य की बात करते हैं। लोक कल्याणकारी राज्य से अभिप्राय है ऐसा राज्य जो प्रजा के सुख और समृद्धि के लिए निरंतर प्रयत्नशील रहे, वो सार्वजनिक जीवन के हर क्षेत्र में अपना दखल रखे और ऐसी व्यवस्थाओं को बदले जो मनुष्यों के या प्रजा के कल्याण में नहीं है या उनका अहित करती हैं। तो इसके लिए राज्य की जो भूमिका है वो निभती रहनी चाहिए। तो इस बात पर इनका गहरा यकीन था। सामाजिक न्याय का भी इन्होंने गहरा समर्थन किया है और सामाजिक न्याय में इन्होंने अस्पृश्यता को निषेध किया है और ये माना है कि ये जो बहुत गलत है और किसी को भी यह हक नहीं है कि वो किसी को जाति आधार पर या किसी दूसरे आधारों पर भेदभाव करे, उन्हें पीछे धकेले। तो इनके जो सामाजिक न्याय में एक तो जाति व्यवस्था और जाति व्यवस्था पर आधारित जो अस्पृश्यता का विचार है उसका प्रबल विरोध किया है इन्होंने। सामाजिक न्याय के विचार में ही दूसरा विचार है वो लैंगिक न्याय का भी है, यानी कि महिलाओं के उत्थान के लिए इन्होंने बहुत काम किया है। आज भी आप देखेंगे कि बहुत सी ऐसी संस्थाएँ आपको मिलेंगी जो आर्य समाज से जुड़ी हुई हैं महिला शिक्षा के लिए। तो इन्होंने महिला शिक्षा पर बहुत फोकस किया है और जो महिलाओं के साथ होने वाला जो भेदभाव है उसका विरोध किया है। तो सामाजिक न्याय में वो महिला अधिकारों की बात करते हैं, जाति विरोध की बात करते हैं। ये उनके जो कुछ विचार हैं। उसके बाद उनकी जो पुस्तक है सत्यार्थ प्रकाश, उसमें वो ग्रामीण जीवन के प्रशासन से संबंधित बात करते हैं, विलेज एडमिनिस्ट्रेशन के लिए। तो उसके लिए उन्होंने कुछ वो बताए हैं, स्टेज बताए हैं, हायरार्की बताई है, जिनमें वो कहते हैं कि स्वामी दयानंद ने ग्राम प्रशासन पर विशेष ध्यान दिया है। सत्यार्थ प्रकाश के अनुसार राजा को ग्राम प्रशासन के लिए विभिन्न श्रेणियों के प्रधान नियुक्त करने चाहिए। एक गाँव का प्रधान, फिर दूसरे पे दस गाँव का प्रधान, फिर बीस गाँवों का प्रधान, फिर सौ गाँवों का प्रधान और फिर है हज़ार गाँवों का प्रधान। प्रत्येक श्रेणी के प्रधान का ये कर्तव्य होगा कि वह अपने अधिकार क्षेत्र में होने वाले अपराधों की सूचना प्रतिदिन अपने से उच्चतर प्रधान को देगा ताकि ये सारी सूचना स्वयं राजा तक पहुंचाई जा सके। तो इस तरह से वो जो राजशाही की बात तो करते हैं, लेकिन उसमें भी वो जो कार्य को बांटते हैं और एक हर गाँव का प्रधान होगा, फिर उससे ऊपर संख्या के आधार पर इतने गाँव पर एक प्रधान होगा। तो जो भी इंफॉर्मेशन है वो उनके ज़रिए होती हुई राजा तक पहुंचेगी और राजा उसके ऊपर निर्णय लेगा। तो ये उनकी प्रशासनिक जो कुशलता की जो उन्होंने बात की है। जो वेलफेयर स्टेट की हम जो बात कर रहे थे दयानंद सरस्वती के साथ, तो उन्होंने ये बताया कि जो राजा और प्रजा को मिलकर सुख समृद्धि और ज्ञान की वृद्धि के लिए तीन सभाएँ संगठित करनी चाहिए। विद्यारीय सभा जिसे वो एजुकेशनल काउंसिल कहते हैं, धर्मारीय सभा जिसे रिलीजियस काउंसिल कहते हैं, और राजारीय सभा जिसे वो एडमिनिस्ट्रेटिव काउंसिल तक कहते हैं, ताकि ये सभा सभाएँ मिलकर समस्त मनुष्यों को सब ओर से विद्या, स्वातंत्र्य, धर्म, सुशिक्षा और धन संपदा से संपन्न कर दें। राजा सभा में किसी को पूर्ण या निरंकुश सत्ता प्राप्त नहीं होनी चाहिए। राजा स्वयं सभापति होगा, परंतु वह सभा के अधीन रहेगा। जैसे सभा राजा के अधीन रहेगी, यदि राजा स्वच्छंद या स्वेच्छाचारी हो जाएगा तो वह प्रजा पर अत्याचार करने लगेगा। जैसे सिंह या कोई मांसाहारी पशु अन्य पशुओं को मारकर खा जाता है, वैसे ही स्वच्छंद राजा प्रजा का नाश कर देगा। आदर्श राजा को अपनी प्रजा के साथ संतान जैसा व्यवहार करना चाहिए और प्रजा को राजा के प्रति माता पिता जैसा सम्मान रखना चाहिए। तो ये जो वेलफेयर स्टेट में ये तीन सभाओं की बात करते हैं, जिनमें धर्म की भी शिक्षा दी जाएगी, जिसमें वैसे एजुकेशन भी दी जाएगी, और प्रशासन के लिए भी उन्होंने राजारीय सभा की बात की है, जिसमें राजा उस सभा से ऊपर नहीं होंगे बल्कि उनसे अपनी राय लेंगे, उसके अधीन होंगे। तो राजा और प्रजा में एक जो समन्वयकारी और मधुर जो रिलेशन है, उस पर जो दयानंद सरस्वती है वो फोकस करते हैं। इसके अलावा जो दयानंद सरस्वती ने जो ब्रिटिश शासन के दौरान या राष्ट्रीय आंदोलन के दौरान उन्होंने जो बात कही थी कि जो स्वराज्य की जो बात कही थी, उसे बाद में राष्ट्रीय आंदोलन में मुद्दा भी बनाया गया और वो अंततः हासिल भी हुआ। तो जो स्वराज्य का जो विचार है वो दयानंद सरस्वती ने उन्नीसवीं सदी के अंत में ही इस बात को उठाया था और ये माना था कि जो भारत को स्वराज मिलना चाहिए और जो ब्रिटिश उपनिवेशवाद से भारत को मुक्ति मिलनी चाहिए। जब ये सब होगा तब भारत के लोगों का नैतिक उत्थान होगा, भारत अपनी उन्नति की ओर बढ़ेगा। और दयानंद सरस्वती का ब्रिटिश शासन में कोई यकीन नहीं था, ना ही ब्रिटिश व्यवस्था में कोई यकीन था, ना ही कोई यूरोपीय इतिहास और उसकी संस्कृति में उनकी कोई दिलचस्पी थी। वो वैदिक जो संस्कृति है उसमें बहुत यकीन करते थे और वो ये मानते थे कि जो अलग-अलग शक्तियाँ भारत पर प्रभुत्व करती रही हैं तो उस दौर में जो भारत की जो गौरवशाली संस्कृति है वो कहीं ना कहीं पीछे छूट गई और उस दौर में वो वैदिक संस्कृति को बहुत पसंद करते हैं और उसे ज़मीन पर उतारने के लिए उन्होंने अपने जीवन में बहुत कोशिश की है। तो इस देश को उपनिवेशवाद से मुक्त करने के लिए भी एक जो वैचारिक योगदान होना चाहिए वो दयानंद सरस्वती ने दिया है। तो ये कुछ बेसिक बातें हैं दयानंद सरस्वती के चिंतन से। तो पहली बात तो हम ये कहेंगे कि वो जो एक तरह से राजशाही के समर्थक हैं, दूसरा वो लोक कल्याणकारी राज्य के समर्थक हैं, तीसरा वो गाँव के प्रशासन के लिए भी एक ढांचा देते हैं, जो जैसे हमने प्रधानों की बात कही है आपको। चौथी जो उनके चिंतन में बात है कि उन्होंने ब्रिटिश उपनिवेशवाद के खिलाफ आवाज़ उठाई है और सामाजिक न्याय को हम पाँचवें बिंदु पर भी रख सकते हैं, जिसमें उन्होंने अस्पृश्यता का, जाति आधारित भेदभाव का विरोध किया है और लैंगिक न्याय यानी कि महिला अधिकारों का समर्थन किया है। तो इस इन बिंदुओं को हम थोड़ा विश्लेषित करेंगे तो हम दयानंद सरस्वती से आने वाला जो भी सवाल परीक्षा में होगा तो हम उसका ठीक से जवाब दे पाएँगे। यहाँ से छोटे सवाल क्या पूछे जा सकते हैं उसकी जानकारी हमने इस वीडियो की शुरुआत में दी है। धन्यवाद।